आज आप सिखेंगे अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें अन्य लोगों के साथ इसे शेयर करें और नई वीडियोस की जानकारी के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सबस्क्राइब करें इस वर्ड डॉक्यूमेंट में हमने पहले से ही एक इमेज डाल रखी है इमेज में एडिटिंग करने के लिए हम इस इमेज को सलेक करेंगे इमेज सलेक करते ही उपर मेन्यू बार में फॉर्मेट टैब दिखाई दे रहा है हम इस पर क्लिक करेंगे आज इस वीडियो में हम आपको फॉर्मेट टैब के एज़स्ट ब्लॉक के सभी ऑप्शन्स के बारे में बताएंगे सबसे पहला ऑप्शन है रिमूव बैक्ग्राउंट इस पर क्लिक करें इस पर क्लिक करते ही इमेज का कलर कुछ इस तरह का हो जाएगा और एक अलग मेन्यू ओपन हो जाएगा जिसमें आपको कुछ और आप्शन्स दिखेंगे इनमें से सबसे पहला आप्शन है Mark Areas to Keep मतलब उन एरियाज पर क्लिक कीजिए जिनने आप इमेज में रखना चाहते हैं हम उन एरियाज पर क्लिक करते हैं और अब इसको ड्रैक करते हुए वो वो एरिया आप लेते जाएं जो आप रखना चाहते हैं ये हमने एरिया सेलेक कर लिया है अब हम एंटर प्रेस करेंगे ये देखिए जो एरियाज हमने मार्क किये थे उनके अलावा इमेज के दूसरे सभी पार्ट्स रिमूव हो गए हैं अब हम ये चेंज हटा देते हैं और दूसरा ओप्षन देखते हैं जिस तरह से हमने इस ओप्षन का उप्योग किया इसी तरह से आप दूसरे ओप्षन का उप्योग भी कर सकते हैं अगला ओप्षन है करेक्शन्स जब हम इस पर क्लिक करेंगे इस पर क्लिक करने पर एक मेनू ओपन होता है इसमें आपको यही image अलग-अलग color format के साथ दिखाई पड़ेगी जिन में sharpness और brightness कम या ज्यादा होगी हम जस भी image पर mouse ले जाएंगे image में वो changes आपको दिखाई देंगे अब हम इसमें से किसी भी एक image पर click करते हैं यह हमने इस image पर click किया दिखें यह image चेंज होके ऐसी हो गई है अब हम दोबारा corrections option पर click करके आपको कुछ और options के बारे में बता देते हैं इसी menu में नीचे की तरफ आपको picture corrections options दिखेगा इस पर click करें click करते ही right side में एक menu open होगा इसमें भी picture formatting के options आपको मिलेंगे जैसे sharpness के लिए preset option दी है जैसे की उपर वाले menu में थे और उसी के नीचे slider है जिसके सहायता से भी आप sharpness कम या ज्यादा कर सकते हैं उसी तरफ आप brightness भी set कर सकते हैं अब हम आपको edges block के अने options के बारे में बताते हैं color option के सहायता से आप image को अलग-अलग color दे सकते हैं यह देखिए जिस भी option पर हम mouse ले जा रहे हैं image का color वैसा हो रहा है आपको जो भी color set करना हो उस पर click कर दें आपको इसे menu में नीचे भी तीन options दिखेंगे इनमें पहला option है more variation जिस पर mouse ले जाते ही color की list दिख जाएगी इसमें से आप चाहें तो अलग-अलग color चुन सकते हैं उसके नीचे है set transparent color जिसके सहायता से आप image के background को transparent कर सकते हैं पर एक बात का ध्यान रखें इस option के सहायता से सभी images का background transparent नहीं होता है हम इस पर click कर रहे हैं और अब हम इस picture पर click कर रहे हैं पर यहाँ पर देखिए इससे कोई फरक नहीं पड़ा है हम दूसरे picture पर ये करके देखते हैं पहले हम एक नई picture insert कर लेते हैं ये हमने नई picture insert की अब इसमें हम इस option का उप्योग करके देखते हैं set transparent color हमने चुना और अब जहाँ पर भी हम click करेंगे वहाँ से वो color हट जाएगा अब इस पूरी picture में जहाँ जहाँ पर black था वो देखिए वो सब हट गया है ये transparent हो गया है अब हमको अगर किसी और color पर ये करना है तो वापस से हम set transparent color choose करेंगे माली ये blue हमको हटाना है तो ये हमने blue पर click कर दिया तो ये देखिए blue transparent हो गया है और पुराना वाला जो black था वो अपने आप वापस आ गया है इसको हमने वापस normal कर दिया है सबसे last में picture color options हैं इस पर click करते ही right side में वही menu open होगा जो पहले हुआ था इसमें नीचे की तरफ आपको picture color वाले options दिखेंगे यहां से आप image के लिए कोई भी पसंदीता color चुन सकते हैं यहां predefined options के अलावा sliders भी दे रखे हैं जिनके सायता से आप image में अपने अनुसार color change कर सकते हैं यहां पर नीचे आपको crop का option मिलता है यह option आपको size block में यहां पर उपर भी मिलता है जो हम आपको पहले ही सिखा चुके हैं चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं और adjust block के दूसरे options देखते हैं नेक्स्ट option है artistic effects जिससे click करने पर एक drop down menu open होगा यह देखिए जिस भी option पर हम mouse ले जा रहे हैं इमेज वैसा effect शो कर रहा है आपको जो भी effect set करना हो उस पर click कर दें इसे menu में नीचे की तरफ आपको artistic effects options दिखेगा जिसके सहायता से आप और भी effects image में डाल सकते हैं हम इस पर click कर रहे हैं click करते ही right side में ये एक menu open हुआ है इसमें से हम artistic effects के सामने दिख रहे arrow पर click करेंगे उस पर click करते ही एक sub option हमें दिखाई देगा हम उसके सामने दिख रहे box के drop down arrow पर click करेंगे उस पर click करते ही एक menu open होगा जिसमें से आप कोई भी effect चुन सकते हैं यहाँ नीचे दो sliders हैं उपर है transparency इस slider की सहायता से आप picture की transparency को कम्या ज्यादा कर सकते हैं और उसके नीचे है pressure पिक्चर को वापस normal करने के लिए reset पर click कर दें चलिए अब हम आपको image को compress करके बताते हैं compress pictures हमें तब काम आता है जब हमें emails में बड़ी files भेजनी हो और वो file size ज्यादा होने के कारण देच नहीं होती हैं compress pictures की सहायता से आप image की file size कम कर सकते हैं इससे image के dimension या quality पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा यानि image वैसी की वैसी दिखेगी image को select करने के बाद इस option पर click करें ये देखे एक window open हुई है इसमें कई options हैं apply only to this picture जो की by default selected है मतलब केवल एक picture compress होगी दूसरा है delete cropped areas of picture ये भी पहले से ही selected है इसका मतलब ये कि यदि आप picture को crop करते हैं तो ये option crop किये गए area को हटा कर picture को compress करेगा उसके नीचे जो option selected है वो है use document resolution मतलब जो document का file size है वो वैसा का वैसा रहेगा और यदि आप email भेजने के लिए document की file size को compress करना चाहते हैं तो इसके उपर वाला option मतलब email select कर सकते हैं इतना करने के बाद okay पर click कर दें इस तरह आप picture का size compress कर सकते हैं compress pictures के बाद next option है change picture जिसके साहता से आप picture बदल सकते हैं इस option को click करने पर एक window open होगी जिसके साहता से आप अपने computer से या फिर online कोई भी picture select कर सकते हैं हम आपको computer से picture insert करना तो बता ही चुके हैं इस option की साहता से हम online picture insert करना भी सीख लेते हैं हम यहाँ पर दिख रहे Bing image search option पर click करते हैं उस पर click करते हैं कुछ categories आपको दिखाई पड़ेंगी आप यहाँ से भी आपकी इच्छा नुसार category चुन सकते हैं चुके हमें cartoon वाले खरगोश का photo यहाँ डालना है तो हम यहाँ type करते हैं rabbit इतना type करते ही देखिए यहाँ drop down menu में कुछ options दिखाई पड़ रहे हैं इसमें से हम rabbit cartoon चुनते हैं यह देखिए इस पर click करते ही यहाँ पर काफी सारी images दिखाई देने लगी हैं अब इसमें से जो भी image चाहिए उस पर click करें और फिर insert पर click करें insert पर click करते ही पुरानी image नई वाली image से replace हो जाएगी यानि पुरानी image यहाँ से चली गई और यह नई यहाँ पर आ गई है अब चली हम आपको last option के बारे में बता देते हैं उसके लिए हम इस image में कोई भी effect दे देते हैं जैसे हमने यह effect दिया है अब यदि हम इस effect को या किसी भी effect या color को या फिर editing को image से हटाना चाहते हैं और चाहते हैं कि हमें वही original image मिल जाए तो हम इस image को select करेंगे और फिर reset picture के आगे दिख रहे drop down arrow पर click करेंगे उस पर click करते ही यहाँ पर दो options दिखाई पड़ेंगे reset picture और reset picture and size यदि आप केवल picture को reset करना चाहते हैं और यदि picture को reset करने के साथ picture को original size में लाना चाहते हैं तो second option चुनिए यहाँ से हम पहला option चुन रहे हैं यह देखे उस पर click करते ही picture जैसी थी वैसी हो गई है MS Word 2016 के इस अध्याय में format tab में adjust block के अंतरगत आज आपने सीखा picture background हटाना artist take effect डालना picture compress करना इत्यादी अगर आपको हमारी यह वीडियो पसंद आई हो तो इसे like करें अने लोगों के साथ इसे share करें और नई वीडियो की जानकारी के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें जोगों के अत्य उत्यादी जोगों के वीडियों आपकोल